हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। आज देखिए हम ये ब्यूटीफुल ये बोट बनाएंगे। तो ये टू इन वन काम करेगा, बोट भी है और बेड भी है। आप इसको चाहे बोट यूज़ करिए चाहे बेड यूज़ करिए, बहुत ही इजी वे में और बहुत ही कंफर्टेबल है laddu gopal के लिए या फिर ठाकुर जी के लिए। देखिए कितना ब्यूटीफुल ये बनाया है और सब मैंने हाथ से बनाया है और मैंने वीडियो भी डाला है फ्लावर की और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूँगी, आप जाके चेक कर लेना। जैसे अब बरसात स्टार्ट हो गई है और laddu gopal को ठंडक देने के लिए हम ये बोट में उनको बैठालते हैं, तो उनकी सेवा के लिए बनाया है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन का बटन दबाइए जैसे न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहे।
तो देखिए नाव बनाने के लिए हमने पेपर लिया है। पेपर पे हम चौड़ाई और लंबाई नाप लेंगे। तो देखिए चौड़ाई हम इधर से पहले साढ़े चार लेंगे, तो हमने साढ़े चार ड्रॉ करी है और इधर से साढ़े आठ इंच ड्रॉ करी है और फिर नीचे भी हमने साढ़े चार डायगोनल में करी है। अब हमें देखिए पेपर को ऐसे फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करके हम इसको, हमारा ये डबल हो गया। अब डबल होने के बाद अब इसको बस हमें कट कर लेना है। तो इजी वे में आपको जो शेप है नाव की वो आपको मिल जाएगी। फिर इसी को रखते हुए हम थर्माकोल पे कट करेंगे। तो देखिए हम सीधे इसको ऐसे ही जो हमने ड्रॉ करा है, तो एक साइड हमने ड्रॉ किया है, ये दोनों साइड से हमारा शेप में आ जाएगा। तो हम इसको कट करके पहले निकाल लेते हैं। तो ये हम कट करके देखिए हमने निकाल लिया, तो मेरा ये शेप आ गया और इजी वे में देखिए नाव का पूरा शेप आ गया है। अब इसको हम थर्माकोल पे लेंगे और थर्माकोल पे हमें इसको ड्रॉ करना है और ड्रॉ करके फिर हमें इसको कट कर लेना है। तो इस तरह से आप नाव को बनाएंगे, इजी आपकी बन जाएगी। आप ट्राई करिएगा और बहुत ही ईज़िली ये बनके कंप्लीट हो जाती है और बहुत ही कम सामान से आप इसको घर पे बना सकते हैं और ठाकुर जी की सेवा में ले सकते हैं। आप चाहे तो इसको नाव में, नाव के लिए यूज़ कर सकते हैं, बोट के लिए, या बेड भी बना सकते हैं। रात में ठाकुर जी इसमें सो भी सकते हैं। तो बहुत ही कंफर्टेबल और बहुत ही ईज़िली आप इसको बना के कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये हम पहले देखिए ड्रॉ कर लिया है हमने और ड्रॉ करने के बाद अब इसको हमें कटर से कट करना रहेगा। ठीक है, आपके पास अगर कटर नहीं है तो आप नाइफ़ को गर्म करके भी आप इसको कर सकते हो। तो ये कटर होता है, आपको ईज़िली मिल जाएगा, पेपर कटर इसे कहते हैं। और इससे हम इसको ईज़िली से इसको कट करके निकाल लेते हैं। तो नाइफ़ को गर्मा करके अगर आप करेंगे तो आपका उससे भी क्लियरली ये कट होके निकल जाता है। तो ऐसे करके हम पूरा शेप में इसको कट करके निकाल लेते हैं।
ऐसे ही हमें दो पीस इसको कट करनी है, क्योंकि हमें थोड़ा थिक मोटा बनाना है, जिससे आसानी से जब Laddu gopal बैठें तो कहते हैं टूटने का डर ना रहे। तो ये देखिए हमारा ये पीस निकल आया है। ऐसे हम दो पीस इधर रखेंगे और सेम इसी को रख के ड्रॉ करेंगे और कट कर लेंगे। तो हम इसको कट करके निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमने निकाल लिया, दो पीस निकाल लिया। फेविकोल लिया है, फेविकोल लेकर के हम इसमें पेस्ट कर लेंगे। तो आप इसको जब फेविकोल लगाइए थोड़ा ज़्यादा करके लगाइएगा, जैसे इजी में पेस्ट हो जाए। और देखिए हम इसको इसको पहले ऐसे लगा लेंगे, फिर बराबर करेंगे और फिर इसको पेस्ट करेंगे, क्योंकि कहीं भी छूटा नहीं होना चाहिए, तो ये खुलता है। और पहले बराबर कर लीजिए फेविकोल को और उसके बाद इसको पेस्ट कर लीजिए दूसरी पीस। तो ये देखिए हम इसको पहले बराबर कर ले रहे हैं, जैसे ये बराबर जो थर्माकोल के होल्स हैं उसमें भी चला जाए। अब इसको ऐसे रख के हम इसको पेस्ट कर लेते हैं। अब देखिए हमने ये पेस्ट कर लिया है। अब इसके साइड साइड में हम पार्ट कट किया है, तो थ्री इंच इसकी चौड़ाई रखी है और साढ़े चार इधर से साइड साइड में हम रखेंगे और जो लंबाई में है उधर हम साढ़े आठ का ऐसे रखते हुए साढ़े तीन इसकी चौड़ाई रखते हुए इसको हमने कट कर लिया है। तो एक हमें सामने पेस्ट करना है, तो हम वही फेविकोल लेंगे और उसको हमें यहाँ पे लगाना है और लगाते हुए फिर हम इसको पेस्ट कर लेंगे।
तो देखिए सामने भी हम इसको ऐसे रखते हुए यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं और ऐसे ही हमें अपोजिट साइड भी पेस्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम पहले ग्लू लगाएंगे और ग्लू लगाते हुए हम इसमें भी पेस्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए ग्लू लगा लिया है। ग्लू लगाने के बाद हमें थोड़ा ज़्यादा लगाना है, जैसे हमारा ये पेस्ट हो जाए तो हमें इसे थोड़ी देर छोड़ना रहेगा, जिससे ये ड्राई होगा और सूखने के बाद जाके इसको हम इस पर काम कर सकते हैं। तो ये देखिए हम इसको पेस्ट कर लेंगे। तो दोनों साइड हमने ऐसे लगा लिया है। अब ये हमने टूथपिक लिया है और इसको हम इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे, जिससे ये अंदर चला जाए और कहते हैं हमारा ये पार्ट खुले नहीं, क्योंकि देखिए हम ग्लू लगाए हैं तो ये थोड़ा फुल होता है, जिससे ये निकल आता है, हल्का बहुत होता है। तो ये देखिए हम इसको सेट करने के लिए यहाँ पे जो पार्ट लगाया है वहाँ पे हम ऐसे जो टूथपिक होती है उसको डाल दिया है। आपके पास टूथपिक नहीं है तो आप माचिस की तीली भी डाल सकते हो, लेकिन ये नुकीली होती है। अब इसको हमें लगाना है, एक पार्ट हमने लंबा लिया है और एक पार्ट हमने छोटा लिया है। देखिए एक हमने पाँच इंच का लिया है और एक हमने साढ़े चार इंच का लिया है पार्ट, और इसको हमें यहाँ पे पेस्ट करेंगे और ये टूथपिक ऐसे लगा लेंगे।
और ऐसे ही हमें दूसरी साइड भी लगाना है। तो देखिए हम ये कोना है, ये कोने के अंदर देखिए आ रहा है, ऐसे हमें लगाना है, ठीक है। और अगर आप छोटा लगाएंगे तो आपका कोना वो फिर गैप आएगा, इसलिए आप इसको एक बड़ा पार्ट रखिएगा, एक छोटा रखिएगा। तो ऐसे हमने ये देखिए पेस्ट कर लिया। अब पेस्ट करने के बाद टूथपिक लेंगे और यहाँ पे भी हम दोनों पार्ट को लेते हुए यहाँ लगाएंगे और थोड़ा ये ड्राई होगा और इसमें फिर हम
अभी देखिए हमने इसको लगा लिया है, वाइट सीमेंट ये हमने ली है और इसको हमें दराज में भरना होगा, जिससे हम जब इसको अगर बोट का यूज़ कर रहे हैं तो इसमें पानी ना जाए, इसलिए हमने इसमें दराज में देखिए कोने-कोने में डाल दिया है और जिससे ये हमारा पूरा पैक हो गया है।
अभी देखिए हमने ब्राउन टेप लिया है जो कि कहते हैं पैकिंग वैकिंग में काम आता है और इसको हम पूरे राउंड में लगा लेंगे नीचे और जैसे ये हमारा पूरी तरह ये इसकी जॉइंट है वो भी पेस्ट हो जाए।
तो टेप हमने ऊपर तक लगा लिया है। अब ये हमने फैब्रिक ग्लू लिया है और इसको हमें लगाना है। तो हमें क्योंकि कपड़ा इसमें पेस्ट करना है, आप चाहे फैब्रिक ग्लू लीजिए या फैब्रिक बॉन्ड लीजिए, उसी से इसको पेस्ट करिएगा तो आपका कपड़ा पूरी तरह अच्छी से पेस्ट हो जाएगा। तो हम इसमें इसको खोल के पूरा पार्ट लगा लेंगे और जगह जगह लगाते हुए फिर हम इसको कपड़ा इसमें बिछाएंगे। तो ये देखिए हमने खोल लिया है। खोलने के बाद अब इसको हमें कोने-कोने में और ऊपर साइड जहाँ हमें जहाँ जहाँ कपड़ा पेस्ट करना है तो पूरा हमें कवर करना है, तो हम इसके हर पार्ट में ऐसे करके लगा लेंगे और ये इसमें पूरी तरह इसको डालते हुए और इसको हम इसको इसमें ये कपड़ा लगाएंगे। तो ये हमने देखिए एम्ब्रॉयडरी वाला हैवी कपड़ा लिया है क्योंकि हम ये ठाकुर जी के लिए बना रहे हैं तो सुंदर भी लगना चाहिए। तो इसको देखिए कोने-कोने से ऐसे दबाते हुए हमें इसमें पेस्ट कर लेना है। तो हमने जो ग्लू लगाया है इससे ये पूरी तरह से पेस्ट हो जाएगा और इसमें ये बैठ भी जाएगा। तो ये इस तरह से लगाना है और एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको हम कट करके निकाल लेंगे। अब इसको एक्स्ट्रा जो पार्ट है उसको हम कट करके निकाल लेते हैं।
अब ये हमने फेवी बॉन्ड लिया है और इसको हम किनारे पे, क्योंकि ये टेप है तो इस पे फैब्रिक ग्लू नहीं पेस्ट होगा, तो हम इसमें किनारे पे इसको लगाते हुए और इसको हम पेस्ट कर लेंगे। तो किनारी ये पूरी ऐसे हमें चारों तरफ से पेस्ट कर लेनी है। तो हमने देखिए पेस्ट कर ली है। अब हमने ये हॉट ग्लू गन लिया है और इसको किनारे पे हम इसमें पेस्ट करेंगे, जैसे इसका लुक सुंदर लगे। तो हमने थोड़ी चौड़ी चौड़ी लेस ली है और यहाँ ग्लू लगाते हुए हम इसमें लगा लेंगे, इससे ये सुंदर सा इसका गेटअप आएगा। तो ये ग्लू लेंगे और ग्लू लेते हुए हमें यहाँ पे ऐसे करके लेस लेते हुए हमें इसको पूरे राउंड में लगा लेना है। तो अब देखिए हम सेकंड रो लगा रहे हैं, इसके ऊपर हम रेड कलर का लगा रहे हैं। आप कॉम्बिनेशन से लगाएंगे तो आपका जो भी चीज़ बना रहे हैं तो अच्छा लगेगा। तो हमने ये रेड लिया है और रेड से इसमें ऊपर की तरफ ऐसे लगाते हुए हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो ये पूरा राउंड में हम लगा लेते हैं।
अब देखिए हम ये बोट के लिए ये कुशन बनाएंगे। तो कुशन बनाने के लिए हमने ये कपड़ा कट किया है और ये एम्ब्रॉयडरी का कपड़ा हमने लिया है और सनील का लिया है, जिससे इसका लुक सुंदर लगे। तो अब देखिए इसकी हम लंबाई और चौड़ाई आपको बता देते हैं। तो देखिए कपड़े की चौड़ाई हम बताएं तो ये पूरी हमारी साढ़े तीन इंच है हमने ली है, और लेंथ बताएं तो ये हमारी पूरी पौने सात इंच हमने ली है। इधर से ऐसे नापेंगे तो ये हमारी पूरी पौने सात इंच है। तो अब इसको हमें फ़ोल्ड करना है।
अब इसको ऐसे फ़ोल्ड करना है और फ़ोल्ड करते हुए अब इसमें हमें सिलाई लगानी है। तो इधर से सिलाई लगाते हुए इतना सिलना है, थोड़ा सा पार्ट छोड़ देना है और फिर इसको हम टर्न करने के लिए छोड़ेंगे और इसमें फाइबर या रुई डाल देते हैं। तो इसको हमें देखिए पूरा हम सिल के कंप्लीट कर लेते हैं। हम सुई से ही सिल रहे हैं तो हम पक्की सिलाई इसमें करके कंप्लीट करेंगे।
तो ये देखिए हमने ये सिल लिया है और सिलने के बाद अब इसको यहाँ खुला पार्ट है, इसको ऐसे ही हमने खुला छोड़ दिया है। अब इसको टर्न करके सीधा कर लेंगे और इसमें हम फाइबर डाल लेंगे। आपके पास अगर फाइबर नहीं है तो आप इसमें रुई भी डाल सकते हैं जो आप ठाकुर जी के यूज़ करते हैं, ठीक है, बत्ती बनाने के लिए आपको मिल जाएगी। तो आप फाइबर या रुई भी डाल सकते हो। देखिए इसको हमें कोने निकालना है तो किसी को नुकीली चीज़ से ऐसे करके कोने निकाल लीजिए और निकालने के बाद फिर इसमें आप फाइबर डालिए तो लुक इसका अच्छा आएगा। तो ये देखिए हमने इसको कोने निकाल दिए हैं। अब फाइबर इसमें भर करके और फिर इसका ओपन पार्ट भी खोल लेंगे, आ, सिल लेंगे सॉरी। तो इसको हम इसमें डाल लेंगे। अब फाइबर भरने के बाद अब दोनों पार्ट को ऐसे पकड़ना है, अंदर ऐसे कर लेंगे और यहाँ पे अब हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे टक लगाना है जैसे हमारा सुई दिखे नहीं, ऐसा थ्रेड इसमें डालना है और अंदर की तरफ देखिए ऐसे डालते हुए हमें छोटा-छोटा टक लगाते हुए पूरा हम सिल के कंप्लीट कर लेते हैं। अभी देखिए हमने जो बोट बनाई है उसके पीछे भी हमने इसमें वाइट सीमेंट लगा दी है, जिसके इसके जो दराज हैं वो खुले नहीं। और अगर हम इसको बोट के लिए यूज़ कर रहे हैं तो ये कहते हैं इजी पानी इसमें अंदर ना जाए और हमारी बोट डूबे ना। तो इसको नीचे से भी पेस्ट कर लिया। अब ये फ्लावर मैंने हाथ से बनाए हुए हैं, मैंने वीडियो डाला हुआ है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप जाके चेक कर लेना। तो टेन रुपीज़ से ढेर सारे देखिए फ्लावर मैंने कंप्लीट किए हैं और ये भी फ्लावर मैंने हाथ से ही बनाया है, इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप जाके चेक कर लेना। और रिबन के फ्लावर बनाए थे और बहुत इजी वे में आप ऐसे सुंदर सुंदर से फ्लावर बना सकते हो। और अब इसको हम देखिए पेस्ट करेंगे तो हमें यहाँ पे पेस्ट, अब हॉट ग्लू लिया है और इसको यहाँ पे हम पेस्ट कर लेंगे। तो ऐसे देखिए हमने इसमें लीव्स भी लगाए हैं जिससे इसका लुक बहुत प्यारा लगेगा। तो ये देखिए हम अब येलो लेंगे, रेड के बगल में येलो लगाएंगे और येलो फ्लावर ऐसे करके रोज़ हम यहाँ पे लगा लेंगे। और देखिए कितना प्यारा ये फ्लावर बनके हाथ से मैंने बनाया है और बहुत ही प्यारा लग रहा है जैसे आप देख रहे हो। तो ऐसे इजी वे में आप फ्लावर भी बना सकते हो घर पे इजी से। अब मैं रेड कलर का ये फ्लावर लूँगी और रेड वाले फ्लावर को भी यहाँ पे हम पेस्ट कर लेंगे। तो ये हमने पॉलन फ्लावर लिया है और साइड साइड में हम पॉलन फ्लावर भी लगा लेंगे। तो ये देखिए इससे ये और हैवी लगने लगेगा। ये देखिए सुंदर लग रहा है। अब मैं रेड फ्लावर लूँगी और इसको भी यहाँ पे लगा लेते हैं।
और ऐसे ही हमें ये बंच बंच हम ऐसे और आमने सामने और अपोजिट साइड साइड में भी लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं।
तो ये देखिए ये कंप्लीट हो गई है और बहुत ब्यूटीफुल लग रही है जैसे आप देख रहे हो। तो इसमें मैंने फोर कुशन बनाए हैं, दो लेमन येलो के और दो मैंने इसमें रेड के बनाए हैं और बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। बंच बंच जैसा मैंने आमने सामने लगाया है, अपोजिट अपोजिट लगाते हुए हमने कंप्लीट किया है, जिसे बहुत ही प्यारा लग रहा है जिसे आप देख रहे हो। और ब्यूटीफुल ऐसी आप boat बेड भी बना सकते हैं, नाव भी, जो भी आप कहिए, बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। जय श्री कृष्णा।